Functions की तरफ चलते हैं जी। Functions Python लैंग्वेज के बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। जैसे हमें बार बार हम print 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 लिख रहे हैं। प्रिंट एक फंक्शन है जो चीजों को आउटपुट में शो करवाता है, जो उसकी पेरेंथेसिस में बताई जाती है, ठीक है। वो स्ट्रिंग हो, वो कोई ऑब्जेक्ट हो, वो कोई वेरिएबल हो, वो whatever it is, print आपको शो करवाता है। और जैसे मैं आपको स्क्रीन दोबारा से शेयर करता हूँ और यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ पे चेक करें, हमने इस जगह पे प्रिंट का एक फंक्शन यूज किया था, ठीक है। यहाँ पे रेंज का फंक्शन यूज किया। रेंज का मतलब है कि जब हमने थ्री लिखना है तो पिछले जितने भी पैरामीटर हैं जीरो से तीन तक वो सारे आ जाएंगे, ठीक है। तो ये बिल्ट इन फंक्शंस होते हैं Python के। इसी तरीके से अगर फंक्शन को और भी मद्देनजर रखते हुए हम देखें तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ functions डॉट पी वाई। अब ये चीज गौर से समझिएगा, और ये data science में बहुत ज्यादा यूज होती है, एआई में बहुत यूज होती है। बाय the way, जो मैंने पिछले लेक्चर में बताया नेस्टेड लूप्स, वो भी बहुत ज्यादा यूज होते हैं, बट जस्ट टू से जब आप एप्स बनाएंगे तब ये ज्यादा यूज होंगे, but before that in basic data science बहुत कम होंगे। Let's see function होता क्या है। अगर फंक्शन की एक डेफिनेशन मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखाऊं तो ये मैं इसको तोड़ देता हूँ तीन चार हिस्सों में और फिर हम इसको पढ़ते हैं। A function is a block of code. पहली बात तो यह है कि ये ब्लॉक ऑफ कोड होगा। ब्लॉक क्या, यानी कि तीन चार पांच छह लाइनों में या दो तीन लाइनों में या एक लाइन के अंदर कोड लिखा होगा, Python का कोड। ये ब्लॉक ऑफ कोड है which only runs, ये तभी रन करेगा जब इसको कॉल किया जाएगा। यानी कि प्रिंट का फंक्शन जो बिल्ट इन था Python का, हम जब उसको रन करते थे उसे कॉल करके रन करते थे, हवा में तो नहीं ना चल पड़ता खुद ब खुद ही, ऐसा तो नहीं ना होता, उसको कॉल करना पड़ता है। यानी कि शादी पे अगर शुरलियां नहीं है तो मुंह से अवाम ठा ठा नहीं करती। You have to find out a way कि किस तरीके से आपने उसको यूटिलाइज करना है। तो फंक्शन आप इसी तरीके से मद्देनजर रख सकते हैं कि जी फंक्शन वो चीज है जिसे हम कॉल करते हैं और एक ब्लॉक ऑफ कोड रन कर जाता है। अच्छा, आप क्या करते हैं, इससे डेटा भी पास करवा सकते हैं, इससे पैरामीटर्स भी पास करवा सकते हैं, and you can build that into a function based on your own criteria as well. और फंक्शन जो है उनको रिटर्न भी कर सकते हैं एज ए रिजल्ट, ठीक है। Python में जब फंक्शन हम बनाते हैं तो def के थ्रू स्टार्ट करते हैं, इसको बोलते हैं डिफाइन अ फंक्शन, def की कमांड के साथ, ठीक है। तो बेसिकली ये एक फंक्शन की छोटी सी एक डेफिनेशन है, और फंक्शन बेसिकली परफॉर्मेंस होती है किसी भी एक ब्लॉक ऑफ कोड को रन करने के लिए जब वो कॉल किया जाता है, ठीक है। आपको भी पता है कि इंटरनेट से आपको बेबहा डेफिनेशंस इसकी मिल जाएंगी और पैरेंथेसिस के साथ इसको हम यूटिलाइज करते हैं। मैं यहाँ पे एक छोटा सा फंक्शन बनाता हूँ। जब भी हम फंक्शन बनाएंगे def से स्टार्ट करेंगे, यानी कि डिफाइन, ठीक है। यहाँ पे जो मैं फंक्शन बनाने वाला हूँ that is greet user, हम यूजर को ग्रीट करते हैं, ठीक है, मतलब अस्सलाम वालेकुम, वही वाली बात, ठीक है। हम कहते हैं प्रिंट करो, यहाँ पे जब हम फंक्शन कॉल करते हैं ग्रीट यूजर का तो ये प्रिंट करेगा, इसके अंदर हम लिख देते हैं हेलो।
comma user, ठीक है। ये सिंपल सा मैंने एक फंक्शन यहाँ पे लिख दिया ग्रीट यूजर का। मैं इसे रन करता हूं, आप चेक करें मेरे पास यहाँ पे कुछ भी नहीं आया प्रिंट होके, ये खाली यहीं पे फाइल प्रिंट हुई है, यहाँ पे कुछ नहीं नजर आया। रीजन बिहाइंड दैट, हमने फंक्शन को कॉल नहीं किया, यहाँ पे फंक्शन बना लिया। यहाँ पे मैं लिखता हूँ लेट्स मेक अ फंक्शन, बल्कि इसके लिए लफ्ज यूज होता है लेट्स डिफाइन अ फंक्शन, ठीक है। हमने फंक्शन बनाया जिसका नाम है, ये इसका नाम होता है जी, जितना मैंने हाईलाइट किया, हमने ग्रीट करना है यूजर को, ये इसका नाम है, ठीक है। और साथ में आप पैरेंथेसिस लगाते हैं। हमने अब इस फंक्शन के अंदर क्या लिखा है कि जब भी आप ग्रीट यूजर लिखेंगे तो क्या हो, ये चीज प्रिंट हो जाए। इस फंक्शन का मकसद ये है कि जब आप ग्रीट यूजर लिखें तो ये चीज प्रिंट हो जाए। अब हम इसको चला के देखते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ ग्रीट, और जैसे ही आप डिफाइन करेंगे ना फंक्शन, ये इंटेली कोड के थ्रू Python के अंदर आपको ऑटोमेटिकली सारे के सारे एज ए फंक्शन यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। मैंने ग्रीट यूजर लिखा, इसको मैंने प्रिंट करने की कोशिश की, फिर नहीं कुछ प्रिंट हुआ। रीजन क्या हो सकती है, आपको क्या लगता है? अगर आपने प्रैक्टिस की है देन यू शुड नो कि ये क्यों नहीं रन किया। जी क्या लगता है आपको? पैरेंथेसिस मिसिंग है, एग्जैक्टली। तो इसका मतलब है कि इसके साथ पैरेंथेसिस होना जरूरी है, या पैरेंथेसिस और पैरेंथेसिस के अंदर डिफाइन करते हुए कोई चीज लिखी है, then you will see one that one as well, right जी। मैं इसको रन करता हूं, लुक हियर, हेलो यूजर। तो एक छुटकू सा फंक्शन हमने बना लिया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एक इसी फंक्शन को मैं एक दूसरे ढंग में लेके जाऊं, फॉर एग्जांपल एक नया फंक्शन बनाता हूं, डिफाइन फंक्शन, फंक्शन का नाम हम रख देते हैं ए ओ ए, समझ आई बात की, ए ओ ए, प्रिंट अस्सलाम वालेकुम, ठीक है, बल्कि अस्सलाम वालेकुम कर लेते हैं, all the way from London, ये आजकल आप सभी को पता होगा। अब मैंने यहाँ पे लिखा है डिफाइन ए ओ ए, इसको प्रिंट किया है, ठीक है। मैं यहाँ पे जैसे ही ए ओ ए लिखूंगा अस्सलाम वालेकुम को, then it will make a function और वो उसको रन कर देगा। असल में ये चीज हमें आउटपुट दे रही है। कितना आसान है कि आपने डिफाइन कर लिया फंक्शन को और यहाँ पे सिर्फ वो लिखेंगे और आपके पास इस तरीके से एक प्रॉपर फंक्शन जो है वो डिफाइन हो जाएगा। इट्स दैट सिंपल। अच्छा, ये तो सिंपल सा फंक्शन आपने डिफाइन कर लिया और इसके अंदर आपने कुछ भी नहीं लिखा, and then you are actually, uh, putting that कि जी ये हमारे पास फंक्शन बन गया। अगर मैं इसी फंक्शन के अंदर पैरामीटर भी ऐड करूं, we can also add parameters in this, this function. यहाँ पे ए ओ ए के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूं फॉर एग्जांपल, बल्कि मैं दोबारा से बनाता हूं इस फंक्शन को, ऊपर वाले मैं सारे यहाँ पे कमेंट आउट करता हूं हम नया फंक्शन यहाँ पे बनाते हैं, बल्कि मैंने सारे क्यों कमेंट आउट किए, सिर्फ यही कमेंट आउट कर देता हूँ तो ये रन ही नहीं होगा। अब मैं एक फंक्शन बनाऊंगा जिसमें हम नाम पूछेंगे और आप जो नाम लिखेंगे उसको वो हेलो कह देगा, ठीक है। लेट्स सी, डिफाइन, मैं यहाँ पे करता हूँ ए ओ ए और इसके अंदर मैं कह देता हूँ कि आप नेम बता दें। जो भी नेम आप इसके अंदर लिखेंगे एज ए पैरामीटर वो उसको यूज करेगा टू प्रिंट समथिंग। प्रिंट क्या करना है जी हमने, अब प्रिंट करने के लिए हम यहाँ पे लिखते हैं एफ स्ट्रिंग को यूज करेंगे। एफ स्ट्रिंग क्या होती है इसके बारे में हम देखने वाले हैं, don't worry about that. Print करने के लिए चीजें यूज होती हैं इस तरीके से। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अ, अस्सलाम वालेकुम, कॉपी किया इसको मैंने यहीं पे पेस्ट कर दिया, ये हो गया पहला अस्सलाम वालेकुम हमारे पास, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस तरीके से करली ब्रैकेट्स लगा के यहाँ पे मैं नेम लिख देता हूँ, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे हमने जो एफ स्ट्रिंग यूज किया, एफ का मतलब होता है कि हम स्ट्रिंग को अपनी मर्जी से लिख सकते हैं कि यहाँ पे नेम का जो भी आउट इनपुट होगा वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। और इसके बाद में हम एक्सक्लेमेशन मार्क भी अगर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। So what will happen now, अगर हम यहाँ पे ए ओ ए का फंक्शन जो है उसे रन करेंगे तो क्या होगा, लेट्स सी। उसने बोला कि ये फंक्शन सही तरीके से आपने लिखा नहीं है, one required positional argument is missing which is what, name. अब वो नेम कहां पे लिखना है हमने, यहां पे इसके अंदर, क्योंकि हमने बताया था फंक्शन डिफाइन करते हुए इसके अंदर नेम लिखना है। अब यहां पे नेम क्या लिखते हैं हम, अम्मार लिखता हूं मैं नेम, ठीक है। लेट्स सी क्या हुआ जी, नेम एरर आ गई। अब क्या मसला बन रहा है यहाँ पे, कोई बता सकता है? नेम क्या होता है, स्ट्रिंग होती है नेम, ठीक है। गलतियां करेंगे तो आपको समझ आएगी। यहां पे मैं स्ट्रिंग लगाता हूं, it will work now, that's it. अस्सलाम वालेकुम अम्मार, समझ आई बात की। इसके आगे आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे कैफा हालुक भी लिख सकता हूं, लुक वो वहां पे उस फंक्शन के अंदर आ जाएगा। इस तरीके से आपके पास फंक्शंस जो हैं वो रन करते हैं। ये मैंने स्ट्रिंग की बात की है simply. I know there are many things which you can actually add and define this function in a nice way, लेकिन बेसिक जो है फंक्शन की वो इस तरीके से आप पैरामीटर ऐड करके भी कर सकते हैं। एक और इसी के अंदर काम होता है, अगर हम यहाँ पे, अ, एक और फंक्शन बनाएं, मैं इसको दोबारा से रोक देता हूं। अब डिफॉल्ट पैरामीटर वैल्यू भी लिख देते हैं कि अगर हम नाम ना दें तो हमारे पास कोई डिफॉल्ट भी आना चाहिए, ये ना हो कि मैंने अम्मार ने लिखा था तो कुछ भी नहीं आया, ठीक है, वहां पे कुछ आना चाहिए, राइट। उसके लिए हम क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं फंक्शन। मैं ए ओ ए लिखता हूं और इसके अंदर नेम इज इक्वल टू, उसको मैं कह देता हूं खुदा के बंदे, I am just you know अपनी तरफ से बस प्रोग्रामिंग करता जा रहा हूँ जो मेरे दिल को अच्छी लग रही है। और यही होना चाहिए, जब आप सीख रहे हो ना तो अपनी मर्जी से भी कुछ करें जिसमें आपकी इंटरेक्शन डेवलप हो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ फॉर एग्जाम्पल अगेन वही एफ स्ट्रिंग कॉपी करके सेम वही यहाँ पे ले आता हूँ। पहले मैंने नेम लिखा था सिर्फ, लेकिन अभी नेम खुदा के बंदे मैंने कर दिया ए ओ ए। लेट्स सी, मैं इसको रन करता हूँ ए ओ ए को, hopefully it will show me something. Check करें, अस्सलाम वालेकुम खुदा के बंदे कैफा हालुक, या मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मेरे प्यारे भाई। लेट्स सी, लो जनाब, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई कैफा हालुक, ठीक है। अब अगर मैं इसके अंदर अपना नाम भी लिखूंगा ना स्ट्रिंग के अंदर, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिख देता हूं आजम, लेट्स सी। अब उसी एक के अंदर अगर मैं डिफॉल्ट वैल्यू कोई लिख देता हूं तो वो आ जाएगी, अदरवाइज ये यूज हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं डिफॉल्ट पैरामीटर। अगर आप पैरामीटर अपना ऐड करें दैट्स गुड, मैनुअल पैरामीटर, वरना डिफॉल्ट पैरामीटर यूज हो जाएगा, ठीक है। वो होता है ना कि कोई सेटिंग ना करो तो डिफॉल्ट सेटिंग आपके पास रन होती है। तो इस तरीके से ये एक फंक्शन हमारे पास बन जाता है। यहां तक क्लियर हो गया फंक्शन जी, बेसिक फंक्शन क्लियर हो गया होगा आपको यहां तक। अब हम बात करते हैं रिटर्न वैल्यूज की, कि रिटर्न वैल्यूज किस तरीके से हम यूज करते हैं फंक्शन के अंदर, और फंक्शन एक वैल्यू को भी रिटर्न कर सकता है। मैं फंक्शन को इसको रोक देता हूँ, नए फंक्शन की तरफ चलता हूँ यहाँ पे रिटर्न वैल्यूज में, और देखते हैं कि जी किस तरीके से हम फंक्शन बनाते हैं। मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ स्क्वायर ऑफ ए नंबर, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने डिफाइन किया एक फंक्शन जो क्या करेगा, एक नंबर का स्क्वायर ले लेगा ऑटोमेटिकली, छोटा सा फंक्शन। मैं कॉलन लगा के नीचे आ जाता हूं, इंडेंटेशन को जरूर मद्देनजर रखते ना, आप यहाँ पे नहीं लिखना स्टार्ट कर देना, आपने टैब दबा के यहाँ पे लिखना है, या ऑटोमेटिकली इसके बाद नीचे सर्कल आ जाएगा, कर्सर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब रिटर्न यूज करेंगे, ठीक है। ये रिटर्न का बेसिकली मकसद ये है कि जो भी आपके पास चीज है वो आउटपुट में शो हो जाए based on what number multiplied by that number. Square क्या होता है, स्क्वायर क्या होता है अगर मैथमेटिकली हम देखें जी, किसी को पता है स्क्वायर क्या होता है? पता सभी को है, बताता कोई नहीं है, होता सबके पास है, दिखाता कोई नहीं है। टू का स्क्वायर लेंगे तो पावर टू, इसका मतलब यही नहीं है दो जरब दो, ऐसे ही है। अगर मैं तीन का स्क्वायर लेता हूं इसका भी मतलब यही है तीन ज़रब तीन। अगर मैं नंबर का स्क्वायर लेता हूं इसका भी मतलब यही नहीं है नंबर ज़रब नंबर, ठीक है। तो हम वही तो यहां पे कर रहे हैं, नंबर मल्टीप्लाइड बाय नंबर, कोई बड़ी चीज तो नहीं ना हमने की। Let's see now we will see कि इस फंक्शन का हमारे पास क्या आता है। ये हमने फंक्शन बना लिया। अब हमने स्क्वायर के अंदर कोई भी एक नंबर देना है, उसका स्क्वायर हो जाना है। नौ का स्क्वायर क्या होता है? नौ नाया इक्यासी, इक्यासी, ठीक है। और हमारे पास क्यों नहीं कुछ आ रहा? हाँ जी, हमारे पास कोई कोई चीज नहीं आ रही। रीजन क्या है, कोई बता सकता है? We have to use print square और इसके अंदर हमने लिखना है नाइन। रीजन क्या है? रीजन ये है कि हमने यहां पे प्रिंट ऑलरेडी फंक्शन के अंदर यूज किया था, यहां पे हमने नहीं किया था यूज। तो फंक्शन काम अपना कर रहा है, लेकिन उस फंक्शन के काम को प्रिंट करने के लिए we need to use print, ठीक है। That's only thing. Okay हो गया, यहां तक समझ आ गई कि नहीं आई? अगर मैं यहां पे, अब देखिएगा मजे की बात, प्लस वन कर देता हूं तो इसका मतलब क्या है कि मैंने नंबर देना है और वो ऑटोमेटिकली प्लस वन होके प्रिंट होगा। ऐसे ही है या कोई गलती कर रहा हूं मैं? ट्राई करके देखें तो क्या आपके पास आंसर सही आता फिर या नहीं सही आता? जी, अगर आप यहां पे प्लस वन लिखते हैं तो क्या आता है? एम ही नहीं कहता ना हंड्रेड आ रहा है, चला के देखें, सिंटैक्स एरर आ रहा है। अब समझ आई हम आज चिश्ती साहब जिन्होंने चैट में लिखा हंड्रेड, अंदाजे नहीं प्रोग्रामिंग करी जा रहा है खुदा दा बंदा। ओ भाई, मैंने ना ऐसे, मैं असल में अक्सर औकात बंदों को पकड़ता हूँ कौन काम कर रहे हैं कौन सिर्फ लिख रहे हैं, ठीक है। तो आप कभी भी इस तरीके से सिंटैक्स को यूज नहीं करते, you have to write somewhere here, ठीक है। समझ आई? रिटर्न के साथ आप प्लस वन लिख सकते हैं। By the way this was a small trick to check कि आप मेरे साथ काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। सो होपफुली आप मेरे साथ काम कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे तो इट्स अप टू यू। आप यहाँ पे भी प्लस वन लिख सकते हैं। तो इसका मतलब यही हुआ ना, नौ या नौ जमा एक को डायरेक्ट दस लिख दो आप, यहाँ पे भी आप लिख सकते हो। By the way this was something जो अभी आपने देखा, दिस वाज अनदर फंक्शन जो आप यूज कर सकते हैं टू सी द रिजल्ट। अच्छा, इसका एक और मजा है, आप यहाँ पे result is equal to square और इसके अंदर नाइन लिख सकते थे और यहाँ पे प्रिंट को रिजल्ट कर लेते।
ठीक है, ये ऐसे हमने कितनी लाइंस ऑफ कोड लिखी हैं, चार। ठीक है, अगर मैं जो पिछला तरीका था मेरा, ये चार लाइन ऑफ कोड हो गई हैं, अगर मैं इसी को इस तरीके से लिखूं लाइक दिस वन, तो ये कितनी लाइन ऑफ कोड है, तीन। आप खुद सोचें कि कौन सा तरीकाकार इसमें से बेस्ट होता है, ये वाला या ये वाला, और मंजे हुए खिलाड़ी किस तरीके से काम करते हैं। लास्ट वन, ये वाला बेहतर होता है। रीजन क्या है? रीजन ये है कि वो जो गूगल ने दो बिलियन लाइंस लिखी है ना, हो सकता है वो गूगल का वही काम कोई वन बिलियन के करीब लाइंस भी कर देती अगर वो लो कोड फॉर्मेट में लिखा होता। और लो कोड एक आजकल टॉप नॉच की स्किल गिनी जाती है कि कम कोड में ज्यादा काम कौन कर सकता है, यानी कि कम लाइंस ऑफ कोड के अंदर। ठीक है, तो इसको बेसिकली अगर टर्म मैं यूज करूं यहाँ पे गलत नहीं होगी, मुझे नहीं पता रिसर्च में यूज होती कि नहीं, मैं इसको कोड पोल्यूशन बोलता हूँ कि कोड की पोल्यूशन इतनी हो गई है कि आवाम को समझ नहीं आनी। ठीक है, so we are doing something for the understand of understanding of other people. यहां तक क्लियर होगी जी आपको? ओके। और इसी तरीके से बिल्कुल, अ, जिब-, जिब्रान भाई ठीक कह रहे हैं कि जोहो एक, अ, power app, Zoho and power app की तरह काफी ऐप्स भी हैं जो आपको कम कोड वाले कोड को बताती हैं। और हमने चैट जीपीटी को जब यूज करना सीखना है, जब प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग के तीन चार लेक्चर्स के बाद आप देखेंगे, आप ऐसे कोड को उठाएंगे, चैट जीपीटी से कहेंगे कि इसको रिफाइन कर दो और लो कोड फॉर्मेट में लिख दो, ठीक है, तो वो उस, वो इस तरीके से लिख देगा। ओके जी, यहां तक आपको क्लियर हो गया फंक्शन को कि नहीं हुआ? चलें एक और फंक्शन यहाँ पे बनाते हैं, फिर हम आगे चलते हैं। मैं अब इसको कमेंट आउट कर देता हूं। एक और फंक्शन जिसका नाम है, बल्कि इसको मैं यहाँ पे लिखता हूं रिकर्जन। इसके बारे में किसको पता है? रिकर्जन भी बोलते हैं इसको, रिकर्जन भी बोलते हैं, it's up to you whatever you want to pronounce it. नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। कभी किसी ने जूम की मीटिंग सेट की है, वो नीचे से लिखा रहा होता है कि रिकरिंग मीटिंग करनी है कि नहीं, जो बार बार रेपिटेशन में आ रही हो चीज। ठीक है, लेट्स सी ये किस तरीके से चलेगा। मैं यहाँ पे एक फंक्शन खुद को भी कॉल कर सकता है, ठीक है, वी विल सी ये किस तरीके से काम करता है। मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूं और इसको बोलता हूं फैक्टोरियल, और इसके अंदर हम एन लिख देते हैं सिंपली, ठीक है। और यहां पे मैं बताता हूं इफ फैक्टोरियल, अभी उसकी तरफ ना जाएंगे मैंने क्या लिखा, आप इसको कुछ भी लिख सकते हैं, फैक्टोरियल की बजाय कुछ भी लिख सकते हैं। If n is equal to one, ये डबल इक्वल टू तो समझ है ना आप, एन की वैल्यू अगर एक है, रिटर्न कर दो वन को, ठीक है। अगर एन की वैल्यू एक है तो वन रिटर्न कर दो, एल्स क्या करो, अब हम इफ एल्स की कंडीशन भी यूज कर रहे हैं, रिटर्न करो, क्या रिटर्न करना है जी, n multiplied by factorial of n minus one, something like this, ठीक है। तो ये क्या करता है, बेसिकली आपको एक फंक्शन विद कंडीशंस चला के दिखा देता है। तो इसका मतलब ये है कि एक का जो फैक्टोरियल होगा वो वन ही रहेगा, लेकिन बाकियों के जो फैक्टोरियल होंगे वो इस इक्वेशन के साथ मैच करेंगे जो मैथमेटिकल इक्वेशन है, ठीक है। और ये बेसिकली बिल्ट इन फंक्शन है फैक्टोरियल का, और हमने उसको यूटिलाइज किया यहाँ पे अपना जो फंक्शन है उसके तरीके से। इससे क्या होगा, हमारे पास ये फंक्शन के अंदर हमने फंक्शन को यूज किया है। बाय द वे मुझे एक बात बताएं, फैक्टोरियल होता क्या है, किसी को पता है मैथमेटिक्स वाले को? फाइव का फैक्टोरियल क्या हो गया जी हमारे पास, वन ट्वेंटी। अगर मैं यहाँ पे वन लिखता तो वन आ रहा है, टू लिखता तो उसका क्या होगा, टू आ रहा है, थ्री लिखूं तो उसका फैक्टोरियल क्या होगा, सिक्स। फैक्टोरियल को जरा सर्च करें गूगल पे, अगर किसी को नहीं पता तो मैं आपको सिंपल एक, अ, लाइन के अंदर बता देता हूं। The product of all the numbers from itself ranging from very beginning, जो एक है, ठीक है। मुझे कोई बता सकता है सिक्स का फैक्टोरियल क्या है यहाँ पे? सेवन ट्वेंटी। ऑब्वियसली आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक बात बता दूं कि जो नंबर है उससे पिछले नंबर्स के साथ हर किसी की प्रोडक्ट को जमा किया जाता है अंटिल वन, इसको फैक्टोरियल बोलते हैं। और बेसिकली ये समझाने के लिए क्यों यहाँ पे लिखा गया है कि यहाँ पे हम इस तरीके से इसको रिटर्न करते जा रहे हैं, यानी कि फैक्टोरियल को विद इन अ फंक्शन हम यूज कर रहे हैं। By the way this is little bit complicated, I know that. आपने क्या करना है, एक रिकर्शन फंक्शन जो है वो खुद से डिफाइन करना है, किसी भी किस्म का हो सकता है, वो आपके फील्ड से रिलेटेड हो सकता है, अगर आप मैथ के नहीं है तो भी वो चलेगा, ठीक है।
ओके, अच्छा एक और फंक्शन होता है जनाब जिसको हम बोलते हैं lambda function. किसी को पता है क्या होता है वो lambda function? ये हमने कितनी लाइनों में फंक्शन बनाया जी? एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच लाइनों में, पिछले चार चार लाइनों में बनाए थे। अगर मैं आपको बताऊं कि आप फंक्शन को एक लाइन में भी बना सकते हैं तो माने फिर lambda function उसे बोलते हैं, lambda, lambda function. ये वन लाइनर फंक्शन इसे बेसिकली बोला जाता है। और ये क्या होता है अभी आपको दिखाता हूं। अगर मैं यहाँ पे x लिखूं इक्वल टू, मैं इसको स्क्रीन को थोड़ा सा बड़ा करता हूं ताकि आपको दिखा सकूं, because this is an important function, और इसको काफी नाम दिए जाते हैं। इसको बेसिकली lambda function मैं क्यों बोलता हूँ, because this is very basic one और ये बहुत ज्यादा यूटिलाइज किया जाता है इन data science. ठीक है, यहाँ पे आपने लिटरली लिखना है lambda, lambda लिखने के बाद ए और ए प्लस टेन, ये एक फंक्शन हमने डिफाइन कर दिया। ठीक है, अब इस फंक्शन को हम प्रिंट करके देखते हैं कि क्या है। इसका मकसद ये है कि हम प्रिंट करेंगे, फंक्शन का नाम है x, x नाम है फंक्शन का। ठीक है, अब इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, अगर कोई वैल्यू देते हैं ना तो ऑटोमेटिकली उसमें दस जमा हो जाएंगे, लाइक दिस। ये पंद्रह आंसर आ गया आपके पास। ठीक है, lambda function का मतलब है आप फंक्शन को पहले डिफाइन करते हैं, इक्वल टू लगा के कोई डी एफ डी यू नहीं लिखना आपने, सिर्फ lambda लिखना है। lambda के बाद ये जो वैल्यू है वो कोई भी चीज पैरामीटर जो बीच में आता है फंक्शन के वो हो जाएगा, और उसका करना क्या है वो कॉलन के बाद आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ए में हमने वैल्यू ऐड की पैरामीटर की, प्लस टेन कर दिया, that is actually our function. X के बाद जो भी नंबर लिखोगे उसमें दस जमा हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे डिवाइडेड बाय टू लिखूं तो क्या होगा, एक्स के बाद जो भी नंबर है वो डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा, तो जिसका आंसर हमारे पास टू आ गया। ठीक है, ये जितना मर्जी बड़ा बढ़ाते जाएं इस सिंगल लाइनर फंक्शन को, you can actually work this thing. ठीक है, और इसको, अ, बिल्ट इन फंक्शन बोल सकते हैं आप, इसको काफी लोग एनोनिमस फंक्शन भी बोलते हैं। इसका बेसिक यूज यही है, इसके अलावा भी इसके काफी यूज हैं, वो किस तरीके से मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये तो मैंने सिंगल यूज लिखा। अगर मैं यहाँ पे x इक्वल टू lambda और lambda के बाद मैं यहाँ पे a कॉमा b यानी कि दो वैल्यूज लिखना चाहता हूँ, यानी कि ब्रैकेट में मैं दो वैल्यूज लिखना चाहता हूँ। ठीक है, a कॉमा b किया, अब मैं क्या करता हूँ, a को मल्टीप्लाई कर दो b से, ये हमारे पास फंक्शन बनता है। अब होगा क्या, जब हमने इसको प्रिंट करना है वी विल राइट एक्स और इसके अंदर दो वैल्यूज लिखेंगे, टू एट। क्यों? एक होगी ए वैल्यू जो दो है, बी हो जाएगी ये एट है। तो जब हम इसको रन करेंगे तो ये हमारे पास सिक्सटीन आंसर देगा, यानी कि डबल पैरामीटर्स को भी हम यूज कर सकते हैं। अब इन दोनों को मैं आप दूसरे तरीके से आपको बना के दिखाता हूं, ये फंक्शन दोनों के दोनों, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो जाए। आप करते हैं डिफाइन एक्स और इस तरीके से लिख देते थे, ऐसे ही है कि नहीं? ऐसे ही है ना। यहां पे क्या लिखेंगे, रिटर्न क्या करना है हमने, ए और सॉरी इसके अंदर हम लिख देते हैं ए, यहां पे हम करेंगे ए डिवाइडेड बाय टू, तो ये हमारा पहला फंक्शन बन गया, ठीक है। ये हमने सिंगल लाइन में बनाया था, ये हमारे पास इस तरीके से बन गया। दूसरे फंक्शन में हम क्या करेंगे, डिफाइन एक्स, एक्स के अंदर दो पैरामीटर हमने ए और बी डालने हैं, ठीक है। ये डालने के बाद हम क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे A multiplied by B. Is it fine now to understand कि ये किस तरीके से lambda function काम कर रहा है? ठीक है, समझ आ गई आपको? ओके, बहुत आसान है, यकीन माने ये, ये जो फंक्शन है ये सिर्फ ना दिमाग को उलझाने वाली गेम है और कुछ नहीं है। काम वही है जो कैलकुलेटर करके दे रहा होता है, ये डिफरेंट किस्म की हमारे पास जो एप्लीकेशन है वो करके देती हैं। और इस तरीके से हमारे पास जो lambda function है इसकी लिमिटेशन ये है कि बड़ा रिस्ट्रिक्टिव सा फंक्शन है, हम एक लाइन में कितना कुछ लिख सकते हैं आपको भी पता है। तो lambda function बहुत कम यूज होता है, बहुत ही कम, जब आपने छोटे ऑपरेशंस करने होते हैं। जब बड़े वाला ऑपरेशन करना होता है then you have to define a big function like def के साथ। यहां तक आपको फंक्शंस की क्लैरिटी आ गई होगी। और lambda function किस तरीके से काम करता है मैंने आपको बताया कि ये हमारा प्रॉपर फंक्शन है, डिफाइन एक्स, और इसके अंदर हम पैरामीटर्स दे देते हैं तो हमारे पास वो पैरामीटर्स आ जाएंगे। अब इन दोनों पैरामीटर्स को क्या करना है वो हम यहाँ पे लिखते हैं, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है, मीन लेना है, उनको जो भी करना है आपने। और lambda में क्या होगा, एक्स सीधा लिख देंगे, डिफाइन नहीं करेंगे, इक्वल टू लगा के lambda लिखेंगे और यहाँ पे पैरामीटर्स आएंगे इसके। कॉलन के बाद वो चीज आएगी जो आप आउटपुट में कैलकुलेशन देखना चाहते हैं, ठीक है। और इसी वजह से हमारे पास जो फंक्शंस हैं वो इजीली हम डेवलप कर सकते हैं। ऑब्वियसली जब आप फंक्शंस को खुद से डिफाइन करेंगे तो आपको समझ आएगी। नाउ योर थिंग इज कि आपने दस फंक्शंस डिफाइन करने हैं।
def के साथ भी और lambda के साथ भी। कोई से भी दस फंक्शन खुद से सोच के, ये नहीं होगा कि आप एक दफा प्लस कर रहे हैं दूसरी दफा माइनस का फंक्शन बना देना, ऐसा ना कीजिएगा। सारी किस्म की डेटा स्ट्रक्चर उसमें देखिएगा और this is your assignment actually. ठीक हो गया, ओके जी। फंक्शंस आपको क्लियर हो गए होंगे और बड़ी डिटेल में मैंने ब-, बताने की कोशिश की है, होपफुली आपको समझ आ गई हो, आ गई होगी। अगर नहीं किसी को आई तो प्रैक्टिस करने से आएगी, वैसे नहीं आएगी, बिलीव मी। प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो नहीं समझ आएगी, राइट जी। अगर आपने अभी तक यूट्यूब पे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज एक लाइक ठोक दें। वो नहीं आपने, वो आपने मीम देखी है ना, वो एक बंदा इतने गुस्से से कहता है लाइक कर दो लाइक कर दो, अगला बंदा अपना कीबोर्ड तोड़ देता है। नहीं किसी ने देखी तो मैं आपको सेंड कर दूंगा आज। हंसी हंसी मजाक भी होना चाहिए।